हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Vandana JSK recipes में। फ्रेंड्स, मैं वंदना डंडोतिया आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे साउथ की बहुत ही फेमस डिश Chana dal vada recipe. चलिए फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत यम्मी और टेस्टी लगती है, जिसे हम नाश्ते में झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये हमने दो कप Chana Dal ली है। इसे हमने अच्छे से धो लिया और चार घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। ये अच्छे से फूल के तैयार है। फ्रेंड्स, इसका पूरा पानी हमें निकाल देना है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं रहना चाहिए। ये हमने कुछ सूखे मसाले लिए हैं, इसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच सौंफ, Teen sookhi lal mirchi, एक पिंच हींग। फ्रेंड्स, अब मैंने ये दाल दरदरा पीस ली है। इसे एकदम फाइन नहीं पीसना है, इसमें कुछ sabut chana dal बचनी चाहिए, तभी हमारे बड़े का टेक्सचर अच्छा आता है। और जो मसाला लिया था हमने वो भी पीस लिया है, अब वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसमें कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे, जैसे एक प्याज, धनिया, करी पत्ता और हरी मिर्ची, एक इंच अदरक का टुकड़ा। ये सारी चीज़ें बारीक बारीक काट ली हैं और इन सबको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो हमारे बड़े का शेप अच्छा नहीं आएगा और अच्छे बनेंगे भी नहीं। अब फ्रेंड्स, हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे जिससे हमारे बड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और उनका टेक्सचर अच्छा आएगा। वो सीक्रेट चीज़ है ये चावल का आटा। ये दो चम्मच चावल का आटा है, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। इससे हमारे बड़े बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे, टेक्सचर भी अच्छा आएगा इससे। अब इसमें मैं नमक ऐड करूँगी। अभी तक हमने इसमें नमक ऐड नहीं किया है, तो इसमें हमने एक चम्मच नमक ऐड किया है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैं किस तरह इन सारी चीज़ों को मिक्स करूँगी। अच्छे से इसे मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, किस तरह मिला रही हूँ मैं। इसी तरीके से हम अच्छे से इन्हें मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें हमने मिक्स कर ली हैं अच्छे से। अब इसमें से मैंने एक थोड़ा सा टुकड़ा मिश्रण का लिया है और इसे अच्छे से गोल गोल करके हाथों के बीच में, हथेली के बीच में रख के इसको बड़े का शेप दे दिया है। देखिए फ्रेंड्स, किस तरह दिया है हमने इसको बड़े का शेप। इसी तरीके से हम अपने सारे बड़े बना के तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने अपने सारे बड़े बना के तैयार कर लिए हैं। अब ये फ्राई करने के लिए रेडी हैं। मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, देखते हैं हमारा ऑयल गर्म हुआ है कि नहीं। हमारा ऑयल परफेक्ट गर्म है।
अब हम इसमें एक एक करके अपने सारे वड़े डालते जाएंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे। हमारी कढ़ाई में जितने वड़े आ जाएं हम उतने एक बार में डालेंगे और इसे लो टू मीडियम पे फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, ये वड़े लो टू मीडियम पे हम फ्राई करेंगे तभी अच्छे सिकेंगे, नहीं तो ये ऊपर से ज़्यादा सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये एक तरफ से सिक गए हैं। अब हम इन्हें पलटेंगे। एक एक करके हम अपने सारे वड़े पलट लेंगे। दूसरी साइड से भी हम इन्हें एक से दो मिनट तक सेकेंगे। फ्रेंड्स, ये बार सारे वड़े तल के तैयार हैं। देखिए दिखने में कितने यम्मी लग रहे हैं और उतने ही खाने में भी ये टेस्टी थे। बहुत ही टेस्टी बनती है ये, ये डिश और ये नाश्ते में जल्दी झटपट बन के तैयार हो जाती है और इसमें कुछ भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और कम मसालों में भी बनती है और खाने में उतनी ही यम्मी होती है। देखिए फ्रेंड्स, ये कितने क्रंची बने हैं। अभी मैं इनकी आपको क्रंचीनेस की आवाज़ सुनाई देगी। मैं बताती हूँ ये कितने क्रंची बने हैं आपको।
फ्रेंड्स देखो ये कितने क्रिस्पी बने, आपको आवाज़ भी सुनाई पड़ रही होगी। देखो देखो।
फ्रेंड्स, इसके साथ मैंने टमाटर और प्याज की चटनी बनाई थी जो इन बड़ों के साथ बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी। इसकी रेसिपी मैं बहुत जल्द शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें।